नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल से बड़ी खबर सामने आई है। ममता बनर्जी ने हाई कोर्ट के फैसले पर दिखाई है नाराजगी। ये पूरी लड़ाई राज्यपाल वर्सेस CM है। आपको पता होगा कि लगातार खींचतान के बीच हाई कोर्ट ने ममता को सख्त हिदायत दी थी कि आप एक संवैधानिक पद पर बैठे व्यक्ति की गरिमा से कोई छेड़छाड़ ना करें। सीवी आनंद बोस राज्यपाल है पश्चिम बंगाल के और आप उन पर अभद्र टिप्पणी ना करें। ममता बनर्जी ने एक दिन पहले ये बात कही थी कि राजभवन में कोई सुरक्षित नहीं है और लगातार वो राज्यपाल पर बड़े अभद्र टिप्पणी करती नजर आई। आपको इसी बीच बता दें, राज्यपाल भी अब इस पर एक्शन लेते नजर आए थे। राज्यपाल ने मानहानि का मुकदमा ठोका था ममता के खिलाफ। इसके साथ जब ये बातें फैलाई गई, राजभवन में हम शपथ नहीं लेंगे, जबकि राज्यपाल राजभवन में शपथ दिलाने के लिए उन्होंने हामी भर दी थी। इसके बाद भी खूब हंगामा चला और टीएमसी वर्सेस राज्यपाल पूरी तरीके से पश्चिम बंगाल में बेनकाब हो गया। और बता दें आपको, पश्चिम बंगाल में केवल ममता ही नहीं, पश्चिम बंगाल में आपको बता दें कि कई ऐसे टीएमसी के नेता हैं जो ममता बनर्जी के साथ मिलकर राज्यपाल के खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं। दर्शकों, आपको बता दें, एक भी ऐसे बयान सामने नहीं आए हैं। कहा जा रहा है कि महिलाओं से जबरन बयान दिलवाए जा रहे हैं, संदेश खाली का बदला लिया जा रहा है। संदेश खाली में ममता ने क्या किया था, जब किरकिरी हुई तो संदेश खाली की महिलाओं को, आखिर है तो वहीं के मुख्यमंत्री, रहती तो वहीं है, और पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी संदेश खाली के पीड़ित से मिलने क्या गई, उनको इस तरीके से डराया धमकाया कि अगले दिन पीड़ितों ने यहाँ मीडिया के सामने ये कहा कि भैया हमारे साथ कुछ नहीं हुआ है और BJP के कहने पर हमने संदेश खाली का मुद्दा उठाया था और शाहजहां शेख ने कुछ नहीं किया। खैर, ये सभी के बयान नहीं थे, ये केवल कुछ महिलाओं के थे जिनको ये अंदेशा लगाया जा रहा था। सूत्र ये बता रहे थे कि ममता ने खरीद लिया है। अब चलिए आपको बता दें कि ममता बनर्जी इसको, इस फैसले के खिलाफ, हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ चुनौती देंगी, अपील करेंगी अलग कोर्ट में। और ममता को ये बात रास नहीं आई, हाई कोर्ट ने कह दिया है राज्यपाल पर कोई टिप्पणी ना करे। सुनिए जरा क्या कहा, व्यक्तिगत हमले ना करे ममता। हाई कोर्ट की टिप्पणी आई थी ममता बनर्जी के खिलाफ। ममता को ऐसा लगता है कि सभी कोर्ट कचहरी सब ममता के हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। निष्पक्ष तरीके से कोर्ट काम करती है और कोर्ट ने वही फैसला सुनाया है। ममता बनर्जी ने तो हाई कोर्ट के जस्टिस को नहीं छोड़ा था। ममता बनर्जी ने तो यहां पर जिस तरीके से जस्टिस पद से इस्तीफा देकर अभिजीत गंगोपाध्याय ने यहां पर बता दें आपको जस्टिस का पद छोड़ा था, तब से उनके ऊपर व्यक्तिगत हमले कर रही हैं ममता बनर्जी। अब हाई कोर्ट ने कह दिया कि आप संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति पर हमले मत करें। उन्होंने कहा सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म उपयोग करके उनके खिलाफ व्यक्तिगत हमले नहीं होने चाहिए। ये ममता बनर्जी को सख्त टिप्पणी हाई कोर्ट की और किसी को नहीं। ऐसे में अदालत ने कहा कि स्वतंत्रता के अधिकार के नाम पर कोई मानहानिकारक बयान नहीं देगा और किसी व्यक्ति की प्रतिष्ठा को धूमिल नहीं कर सकता है। इससे पहले सोमवार को बोस ने अपने वकील के जरिए ये बात कही थी। अब देखिए, यहाँ पर बोस के वकीलों ने जो याचिका दायर की है उसमें साफ है, ममता बनर्जी ने व्यक्तिगत तौर पर राज्यपाल की छवि खराब करने की कोशिश की है और ये उनके लिए अति घातक साबित हो सकता है और हुआ भी। राज्यपाल की छवि इससे खराब हुई और इसके खिलाफ मानहानि का मुकदमा ममता के खिलाफ राज्यपाल ने दायर किया था। और ममता ही नहीं, आपको बता दें कि यहां पर ममता ही नहीं, उनके टीएमसी के दो अलग नेताओं के खिलाफ भी मानहानि का मुकदमा ठोका गया था। इसके साथ मैं आपको बता दूं, यहां पर कहा जा रहा है कि ममता बनर्जी ने बयान दे दिया था राज्यपाल के खिलाफ कि पश्चिम बंगाल की महिलाएं राजभवन में प्रवेश करने में सुरक्षित महसूस नहीं कर रही हैं। सोचिए जरा, आप किसी संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति के बारे में खुलेआम ये कह रही हैं कि उनके राजभवन में प्रवेश करने पर महिलाओं को सुरक्षा महसूस नहीं होती है। इसके एक दिन पहले CM बनर्जी ने अपने बयान में कहा था, और बता दें आपको, यहां पर अदालत में न्यायाधीश के समक्ष CM बनर्जी ने राज्यपाल की याचिका के खिलाफ राजभवन जाने को लेकर डर व्यक्त किया था। ऐसे में महिलाएं, देखिए महिलाएं तुरंत बातों में यहां पर आ भी गई थी और महिलाओं को ऐसा लगा कि ममता बनर्जी सही कह रही हैं। ममता ने कहा कुछ महिलाओं की शिकायत मिली है, उसके आधार पर हम ये कर रहे हैं और वहां कोई सुरक्षित नहीं है। चलिए, ये सब मामला तो है ही, लेकिन आपको पुराने मामलों के पास एक बार नजर डालूंगी और बता दें आपको, यहां पर यही केवल नहीं है, राज्यपाल से ममता इसलिए चिढ़ी हुई है, राज्यपाल ने संदेश खाली का मैटर हो, चाहे पश्चिम बंगाल में निष्पक्ष चुनाव कराने को लेकर हो, टीएमसी के गुंडों की गुंडे को बर्खास्त करने की जरूरत हो, इन सब बातों पर बड़े मुखर रहे हैं सीवी आनंद बोस जी। आपको एक बात मैं और बता दूं, शुभेंदु अधिकारी ने पिछले महीने जब वो पीड़ितों को लेकर इनके गुंडे टीएमसी के एक काम कर रहे थे, जोरों शोरों से ये अभियान चला रहे थे, चुनाव के बाद अगर BJP की सीटें कम आई है तो और ऐसे शून्य में कर दो BJP को कि लोग BJP से जुड़ने से डरें। आपने देखा होगा वीडियोस कैसे सामने आई थी। एक मुस्लिम महिला को इसलिए सड़क पर चारों तरफ से घेर कर पीटा गया क्योंकि वो BJP की समर्थक थी। हालांकि बाद में ये कहा गया कि उसने अपने पति को छोड़ दिया, अपने बच्चों को छोड़ दिया, इसी वजह से उसको पीटा गया था। ये सब बातें नहीं है। वहां पर मुस्लिम ही क्या, वहां पर जो भी व्यक्ति किसी भी धर्म किसी भी जाति का हो, अगर वो BJP का है उसको ये नहीं छोड़ेंगे। टीएमसी की वजह से लोगों को शेल्टर लेना पड़ा था। BJP कार्यकर्ता अपने गांव भागे, उन्होंने BJP मुख्यालयों में जगह ली, BJP कार्यालयों में छुपे रहे। टीएमसी के गुंडे लगातार हमले कर रहे थे और ये अराजकता अपनी चरम सीमा पर दर्शकों। और पश्चिम बंगाल में चुनाव के दौरान ही हत्या नहीं होती, पश्चिम बंगाल में तो हत्या, लूट खसोट ये आम बात हो गई है और लूट खसोट तो बिल्कुल आम बात है, हत्या भी यहाँ पर आम बात हो गई है। आप सोचिए जरा कितनी मुश्किलें खड़ी कर दी है ममता बनर्जी ने। ममता बनर्जी न जाने क्या कर कर मानेंगी। हालांकि अब यहाँ पर ममता बनर्जी और प्रधानमंत्री का सीधे टक्कर एक होने वाला है। और इसी के साथ अगर बातचीत करें, ममता बनर्जी प्रधानमंत्री के खिलाफ हमेशा मुखर रहती हैं। इस बार भी तीन जो कानून आए हैं यहाँ पर आईपीसी और इसके साथ भारतीय साक्ष्य अधिनियम, भारतीय सुरक्षा नागरिक संहिता, इन सबको लेकर ममता बनर्जी ने कड़ी आपत्ति जताई है और कह दिया है हमें इससे दिक्कत है, हमने इसके लिए समीक्षा बैठक की है, सात सदस्यीय टीम बनी है और इस टीम के अकॉर्डिंग हम देखेंगे कि राज्य में इसकी जरूरत है या नहीं। जो नए कानून, अंग्रेजों के बदले हुए कानून यहाँ पर साफ तौर पर आपराधिक मामले में सरकार लेकर आई है राज्यसभा में और लोकसभा में उसको पारित करने के बाद, और ये लागू भी हो चुका है। लेकिन पश्चिम बंगाल में इसके लिए जमकर नाटक है और कल ही की खबर थी ये, सात सदस्यीय टीम ममता ने गठित की है और ये लोग ये पता लगाएंगे कि इस नए कानून में क्या है और जो कानून बदले गए हैं आपराधिक मामले में उसकी पृष्ठभूमि क्या है, उसके हिसाब से ही पश्चिम बंगाल में इसको लागू करने हम देंगे। तो ये सब बातें ममता बनर्जी कह तो रही हैं, लेकिन ममता का केवल एक काम है, सरकार जो भी फरमान लाए उसके उलट, क्योंकि उन्होंने रोहिंग्याओं को, घुसपैठियों को इतना ज्यादा पश्चिम बंगाल में अंदर शेल्टर दे दिया है कि आज पश्चिम बंगाल की स्थिति बदहाल है। और ये ममता बनर्जी केवल अपने कर्मों से करती हुई नजर आ रही है, क्योंकि ममता बनर्जी के कर्म ही ऐसे हैं। ममता को बहुत ज्यादा डर है कि उनको वोट नहीं मिलेगा, हिंदुओं के वोट तो ममता को नहीं मिलते हैं, और वहां वो हिंदू को जो ये सोचते हैं कि ममता ने अराजकता फैला दी। हालांकि अच्छे खासे हिंदू वोटर्स भी ममता के साथ जुड़े हुए हैं, सब जानते हुए भी, क्योंकि एक होता है राज्यों की अलग कंफर्ट जोन, अलग-अलग अपने राज्यों की जनता को चाहिए। और यही बात है पश्चिम बंगाल में कहीं ना कहीं ममता ने ये आदत बना ली है कि हर त्योहारों पर एक दूसरे से, एक दूसरे के धर्म के लोग भिड़ते नजर आए। और आप देखिए सभी हिंदू त्योहारों पर ममता ने शिकंजा कसा हुआ है। आपकी क्या राय है? अब यहाँ राज्यपाल के लिए जो हाई कोर्ट ने फैसला दिया, राज्यपाल ने खुशी जताई, लेकिन ममता को यह बर्दाश्त नहीं हुआ। ममता अब अलग तरीके से इसके लिए अपील करती नजर आएंगी कि वो अब अपमानजनक बयान देना मतलब नहीं छोड़ेंगी। ये हठी है ममता, जिद्दी है ममता, और इसी तरीके से ममता बनर्जी की मुश्किलें हो सकती हैं आगे बढ़ती नजर आए। आपकी क्या राय है, आप जरूर कमेंट में बताइए। शुक्रिया।